इस्वर की उपस्यती एक अदमी रात को जपड़ी में बैट कर एक छोटे से दिये को जला कर कोई सस्त्र पाड़ रहा था अधी रात बित गई जब वा ठक गया तो फूक मार कर दिया बुझा दिया लेकिन वा यह देकर हैरन हो गया कि जब तक दिया जल रहा था पूर्णी मा का चांद बहार खड़ा रहा लेकिन जैसे हैं दिया बुझ गया तो चांद के किरने उस कमरे में फाइल गई वो आदमी बहुत हैरन हुआ यह देकर कि एक छोटे से दिये ने इतने बड़े चांद को बहारोप कर रखा उसी तरह हमने भी अपने जीवन में अहांकर के बहुत छोटे छोटे दिये जला रखे हैं धान दवलत का अहांकर पाद प्रतिस्ठा का अहांकर बहुबल का अहांकर तीब्र बुधी का अहांकर सुन्दर्त का अहांकर सुरिली आवाज का अहांकर अपने टालेंट का अहांकर पर क्या या सब मेरा है इश्वर का वर्दन नहीं तो फिर इतना अहांकर क्यों इसी अहांकर के कारण हम इश्वर की उपस्थिती का अनुभाव नहीं कर पाते हैं जिसके कारण परमात्मा का चान बहार ही खड़ा रह जाता है तो इस शान को अपने आंदर लने के लिए अपने अहांकरी प्रभूति को हटाना होगा, मन को शान्त रखना होगा इस वर की उपस्थिती आपकी जीवन में निरंतर मौसूस होते रहे रहें प्रहुति आपकी जीवन में से लिवन में को अपने अपने नहीं एक चान बहार है अपने प्रभूति को हगा उता है